Yes students, a very good morning to all of you. तो बेटा जैसे कि आपको पता है Hindi में हम कर रहे थे पाठ नंबर दस जिसका नाम है मीठी सारंगी। You can see ये पाठ कर रहे थे हम पाठ नंबर दस। इसका हमने सुलेखन कर लिया था और कल मैंने आपको इसके कठिन शब्द करवाए थे और उनके अर्थ समझाए थे कि उनके क्या अर्थ हैं कठिन शब्दों के। तो आपने उनकी डिक्टेशन वगैरह करके भी मुझे दिखाई थी और कुछ बच्चों ने जितने मैंने करवाए थे उससे ज़्यादा भी ढूंढ के और भी उसमें ऐड करके लिखे हैं। तो वेरी गुड बेटा। तो आज बेटा हम करेंगे इस पाठ की जो बुक में एक्सरसाइज दी गई है, हमें अभ्यास दिया गया है, ये है हमारा पेज नंबर फिफ्टी नाइन ठीक है? तो इससे हमें स्टार्ट करेंगे आज इस पेज से। तो फर्स्ट मैं रीड करने जा रही हूँ। आप सभी के पास बुक्स होंगी। हो सकता है इस वीडियो में आपको ये बुक वाला पेज थोड़ा क्लियरली नज़र ना आए, लेकिन जैसे जैसे मैं बोलूँगी, उसके साथ आप अपनी बुक ओपन करके रख सकते हैं और उसी तरह फिंगर या किसी पॉइंटर से आप उससे साथ साथ पढ़ सकते हैं तो ये आपके लिए इजी हो जाएगा। Okay class? So let us start. गाँव वाले सबसे पहले हम सारंगी की मिठास के बारे में बात करेंगे। जैसे कि इस पाठ में सारंगी की मिठास के बारे में बताया गया है कि उसमें से बहुत मीठी आवाज़ आती थी, वो बहुत अच्छी धुन थी जो, जिसे हम टोन बोलते हैं, उसमें से वो आती थी। तो जिस भी चीज़ में से हमें अच्छी आवाज़ आती है, हम बोलते हैं कि इसकी आवाज़ है जो वो मीठी है। तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। फर्स्ट है हमारा, गाँव वाले कहते थे कैसी मीठी सारंगी है। तो गाँव वाले कहते थे कि वाह, कैसी मीठी सारंगी है, इसका क्या मतलब है, सही बात पर निशान लगाओ। तो नीचे हमें तीन बातें दी गई हैं, हमें बताना है कि कैसी मीठी सारंगी है का अर्थ कौन सा है इन तीनों में से। फर्स्ट है सारंगी चखने पर मीठी थी। चखना क्या होता है? टेस्ट करना किसी चीज़ को। तो सारंगी चखने पर मीठी थी, अगर हम उसे चखेंगे तो वो तो लकड़ी की बनी हुई है, तो क्या उसमें से मीठा कोई टेस्ट आ सकता है हमें? नो। तो ये हमारा आंसर है जो नहीं होगा। नेक्स्ट है सारंगी से निकलने वाली आवाज़ सुनने में अच्छी लगती थी। यस, कुछ बर्ड्स जैसे कि कोयल के बारे में आपको बताया था कि वो बहुत मीठी आवाज़ होती है उसकी, बहुत दिल को सुकून देने वाली आवाज़ होती है। तो जो आवाज़ हमें अच्छी लगे हम उसे मीठी आवाज़ कहते हैं। ऐसे कोई टेस्ट में मीठी नहीं होती है वो, क्योंकि हमने कभी किसी की आवाज़ को खाया थोड़ी ना है और ना ही हम खा सकते हैं। उसके बाद है सारंगी के आसपास मधुमक्खियाँ भिनभिना रही थी। तो उसके पास मधुमक्खियाँ क्यों भिनभिनाएंगी? मधुमक्खियाँ तो वहाँ पे भिनभिनाती हैं ना जहाँ पे रस होता है, जहाँ पे मिठास होती है। तो मधुमक्खियाँ तो आ ही नहीं सकती वहाँ पे।
तो क्या हो रहा था कि जो सारंगी से आवाज़ निकल रही थी, हमें वो बहुत अच्छी लग रही थी। तो लोग थे जो गाँव वाले, वो बोलते थे कि कैसी मीठी सारंगी है ये। जैसे कि आप सबने फ्लूट देखी होगी, फ्लूट जिसे हम बांसुरी बोलते हैं। तो जब कहीं आपने कोई ऐसा पर्सन देखा होगा जो बांसुरी को बेच रहा होगा गलियों में घूम के या फिर किसी हेरिटेज पे आपने देखा होगा तो जब वो बांसुरी को बजाते हैं तो उसमें से इतनी अच्छी आवाज़ आती है, इतनी मीठी आवाज़ आती है तो हम ये बोल सकते हैं कि वाह, कितनी मीठी बांसुरी है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमने बांसुरी को खा के देखा है कि वो मीठी है या कड़वी है। उसका मतलब ये होता है कि उसमें से जो आवाज़ आ रही है वो बहुत ज़्यादा मीठी है। इसीलिए हमने बोला कि सारंगी से निकलने वाली आवाज़ सुनने में सबको गाँव वालों को अच्छी लगती थी, इसीलिए उन्होंने बोला कैसी मीठी सारंगी है। तो इसमें जो ये सेकंड ऑप्शन है इस पे हम टिक कर देंगे। ओके क्लास। उसके बाद नीचे इन्होंने बोला है, अब तुम समझ गए होगे कि गाँव वाले सारंगी को मीठी क्यों कहते थे। तो मैंने आपको बता दिया कि क्यों कहते थे, क्योंकि उसमें से बहुत सुंदर, बहुत मधुर आवाज़ आती थी। अब बताओ कड़वी बात का क्या मतलब होगा। अब जैसे हमने मीठी बात को खा के नहीं देखा, हमें कैसे पता कि कोई बात मीठी है, तो ऐसे ही हमें कैसे पता चलेगा कि कोई बात कड़वी है। जब हम बोलते हैं ना किसी इंसान को कि ये तो सारा दिन कड़वी बातें करता है, है ना, या तो इसकी सभी बातें कड़वी ही होती हैं, ये कभी अच्छा नहीं बोल सकता। तो कड़वी बात का क्या मतलब होता है? जैसे कि मीठी सारंगी को हमने, सारंगी की मीठी आवाज़ को हमने बोला कि ये मीठी है, तो ऐसे ही हम क्या बोलेंगे कड़वी बात के लिए। तो उसके लिए मैंने आपके लिए आंसर्स लिखे हैं, यू कैन सी. देखो यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम। अब तुम समझ गए होंगे कि गाँव वाले सारंगी को मीठी क्यों कहते थे। अब बताओ कड़वी बात का क्या मतलब होगा। तो मीठी बात तो आपको पता चल गई कि जब कोई इंसान मीठा बोलता है, अच्छा बोलता है, तो उसे बोलते हैं कि मीठी आवाज़ है। लेकिन अगर कड़वी बात की बात करनी हो तो क्या, कैसे बोलेंगे हम? तो इसका आंसर है, ये ब्लू वाले क्वेश्चंस हैं और रेड वाले आंसर्स हैं। जब किसी बात से आपका दिल दुखे उसे कड़वी बात कहते हैं। तो कड़वी बात हम किसको बोलते हैं? जब कोई इंसान हमें कोई ऐसी बात बोल दे कि हमें अच्छा ना लगे सुन के, है ना, हमें थोड़ा बुरा लगे और या फिर हमारा दिल दुख जाए। आपको मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे कि मान लीजिए आप किसी स्पोर्ट्स कंपटीशन के लिए तैयारी कर रहे हैं, स्पोर्ट्स में आपको रेस में भागना है, ठीक है, आपने रेस में पार्टिसिपेट किया है, तो जब आप उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आपने नए शूज़ ले लिए हैं कि मैं अच्छे से स्पोर्ट्स शूज़ में भागूंगा, आपने ट्रैक सूट भी ले लिए हैं और आपने सुबह शाम सुबह शाम भाग के बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस भी की है, है ना।
लेकिन जब आप वहाँ पे जाने लगे, मानो स्कूल में जाने लगे तो आपका कोई फ्रेंड आपको बोले कि इतनी तैयारी क्यों कर रहा है? तूने कौन सा फ़र्स्ट आ जाना है? ऐसे बोल दे आपको। तो उस टाइम पे क्या होगा कि आपको जो बुरा लगेगा, है ना, आप सैड फील करेंगे कि इसने मुझे ऐसे क्यों बोला और मैंने इतनी तैयारी की है, इतनी मेहनत की है और इसने मुझे ऐसे बोला तो उसकी बात आपको क्या लगेगी? कड़वी लगेगी। तो जिस बात से आपका दिल दुखे, उसे हम क्या बोलते हैं? कड़वी बात बोलते हैं। ऐसी बहुत सी बातें और भी हो सकती हैं जो हमें क्या लगती हैं? कड़वी लगती हैं, ठीक है? तो ये आपका आंसर है। और मैं let me clear you one thing also बेटा, कि आपने इन क्वेश्चंस को कोई ऐसे एज इट इज़ लिखना नहीं है, क्योंकि ये पेपर में ऐसे नहीं आएँगे। ये जो क्वेश्चंस मैं आपको करवाती हूँ, जो ये बुक की एक्सरसाइज होती है ना, जो बुक में दी होती है, इस एक्सरसाइज को अगर आपकी बुक में जगह है तो वहीं पे पेंसिल से फिल कर सकते हैं, या फिर आप इसको ऐसे कॉपी में उतार लें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये मत सोचना, कई बच्चों को ये लगता है कि मैम इतने बड़े बड़े आंसर्स करवा रहे हैं तो हम एग्जाम में इसे कैसे करेंगे। आपको पता है कि एग्जाम में ये वाले क्वेश्चंस आपको नहीं आते हैं, या तो आपको पैराग्राफ दिया होता है उसी में से आंसर ढूँढने होते हैं, या फिर आपको जो छोटे क्वेश्चंस, जो शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं, आंसर्स होते हैं वन वर्ड्स लाइक, वो आते हैं, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये आपकी चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग के लिए होते हैं कि आपने पाठ को पढ़ा और इसमें से आपको ये ये क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो इनका आंसर क्या होगा। इन क्वेश्चंस को आपने लर्न करना है, लर्न तो करना है, लेकिन आपने ओरली वर्बली तरीके से इसको याद रखना है। ऐसे नहीं है कि आपको लिखने के लिए भी आएँगे, ये आपने सिर्फ याद करने हैं, क्योंकि बड़े सेंटेंस जो होते हैं, बड़े बड़े वाक्य जो होते हैं, वो बोल तो सकते हैं, लिखने में ठीक है बच्चों को प्रॉब्लम आती है, लेकिन आपने इनको ओरली लर्न करना है और अपनी कॉपी में नोट करना है, क्योंकि ये हमारे चैप्टर से ही हैं, ठीक है। लेकिन पेपर में आपको इतने बड़े क्वेश्चंस लिखने के लिए नहीं आएँगे। So don't worry, you have only to learn, okay. So सभी बच्चों को पता चल गया कि जिस बात से आपका दिल दुखता है उसे हम कड़वी बात बोलते हैं। उसके बाद आपकी बुक में ही ये क्वेश्चन दिया गया है, ध्यान से देखिए। भोला ने क्यों सोचा कि सभी झूठ बोल रहे हैं? तो जब जब सभी गाँव वाले बोल रहे थे कि जो सारंगी है वो मीठी है, तो भोला को लगा कि सभी लोग झूठ बोल रहे हैं। क्यों लगा उसे ऐसा? तो यहाँ से हमारा रेड से आंसर शुरू हो रहा है, क्योंकि भोला ने जब सारंगी को चाट कर देखा तो उसे वह मीठी नहीं लगी। तो क्या हुआ था, भोला को जब सभी लोग बोल रहे थे कि ये सारंगी बहुत मीठी है, बहुत मीठी है, तो उसे उनकी आवाज़ जो बात थी वो समझ में नहीं आई कि वो ये बोल रहे हैं कि सारंगी से निकलने वाली आवाज़ मीठी है, इसीलिए हम सारंगी को मीठा बोल रहे हैं। भोला को लगा कि जैसे हम कोई मीठा खाना खाते हैं, कोई लड्डू खाते हैं, कोई चॉकलेट खाते हैं, उसी तरह से सारंगी का टेस्ट भी मीठा होगा। तो उसने क्या किया, अपनी जीभ से सारंगी को अच्छे से चाट लिया और चाटने के बाद उसे कुछ भी, कोई भी टेस्ट ही नहीं आया, कोई भी कुछ मीठा लगा ही नहीं। तो उसे लगा, जब भोला ने सारंगी को चाट कर देखा तो उसे वह मीठी नहीं लगी। तो जब सब लोग बोल रहे थे कि सारंगी मीठी है मीठी है, लेकिन भोला ने जब उसे चाटा तो उसे मीठी नहीं लगी, तो उसे लगा कि सभी गाँव वाले जो हैं वो झूठ बोल रहे हैं। Okay class, so move to the next question. Bhola को सारंगी का स्वाद क्यों नहीं आया? तो जब भोला ने सारंगी को चाटा तो उसे कोई टेस्ट क्यों नहीं आया? सभी लोगों को तो वो मीठी लग रही थी। क्योंकि क्योंकि वह लकड़ी से बनी थी और लकड़ी क्या होती है? बेस्वाद होती है, लकड़ी में कोई टेस्ट नहीं होता, ठीक है। तो वो लकड़ी से बनी थी। उस पागल को, उस नादान को ये समझ में नहीं आया कि जो सभी लोग उसे मीठी बोल रहे हैं वो इसकी आवाज़ की वजह से बोल रहे हैं, ना कि टेस्ट की वजह से, ठीक है। तो उसे लगा कि सभी गाँव वाले उसे झूठ बोल रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यस, भोला ने किस किस तरह से यह जानने के लिए चाहा कि सारंगी मीठी है? तो भोला ने कौन कौन से तरीके अपनाए ये पता करने के लिए कि जो सारंगी है वो मीठी है? उसने क्या किया, उसने सारंगी को पूरी, उसने सारंगी को पूरा चाटा, पूरा अच्छे से चाटा उसने अपनी जीभ से, और उसके छेद जहाँ से हवा जो होती है इंस्ट्रूमेंट में अंदर और बाहर जाती है ना, उसी तरह से उसकी आवाज़ आती है उसकी वजह से ही। तो जहाँ छेद होते हैं, होल्स होते हैं, उसने उन छेदों पर मुंह लगाया, मुंह लगा के थोड़ी देर वेट किया। जैसे कि आप सभी ने स्कूल में कभी ना कभी टैप से पानी पिया होगा ना, जिसे हम नल बोलते हैं, तो नल से जब हम पानी पीते हैं तो उसमें क्या करते हैं, अपने हाथ को ऐसे करके मुंह जोड़ के रखते हैं ना हाथ के साथ कि पानी आएगा, वेट करते हो। उसी तरह से उसने क्या किया, उनके छेद जो थे उस पे मुंह लगाया और मुंह लगाकर इंतज़ार करता रहा कि वहाँ से कुछ मीठा रस गिरेगा। तो उसे लग रहा था कि चाटने पर तो मीठा रस आया नहीं है, कुछ भी मीठा मुझे लगा नहीं है, तो शायद हो सकता है कि अगर मैं इनके छेद पर मुंह लगा के थोड़ा वेट करूं तो कुछ मीठा रस इन छेदों में से बाहर आएगा। पर कुछ भी हासिल ना हुआ, लेकिन कुछ भी हासिल नहीं हुआ, कुछ नहीं आया, उसमें से कोई टेस्ट नहीं आया, ठीक है। तो उसने ये ये तरीके जो थे वो अपनाए।
नेक्स्ट है, सारंगी वाले ने सारंगी पर खोल क्यों चढ़ाया होगा? अब जब मैंने आपको कछुए वाला चैप्टर करवाया था ना, कछुए वाला तो उसमें मैंने आपको बताया था कि हम खोल किसे बोलते हैं। ठीक है, थोड़ा सा सोच के देखो कि हम खोल किसे बोलते हैं। वहाँ पे मैंने कछुए की जो स्किन थी उसके बारे में जब मैंने आपको कठिन शब्द करवाए थे तो उसमें मैंने आपको लिखवाया भी था और बताया भी था कि खोल हम किसे बोलते हैं। खोल हम बोलते हैं किसी चीज़ के बाहरी गिलाफ को। सबको याद आ गया होगा आई थिंक बाहरी गिलाफ होता है ना जो किसी चीज़ का कवर जिसे हम बोलते हैं तो उसे खोल बोलते हैं। तो किसी चीज़ के ऊपर हम कवर क्यों चढ़ाते हैं? आप अपनी नोटबुक्स के ऊपर कवर चढ़ाते हो ना, बुक्स के ऊपर, नोटबुक्स के ऊपर चार्ट चढ़ाते हो, ब्राउन कलर के कवर्स चढ़ाते हो, जो ट्रांसपेरेंट लेमिनेशन होती है वो चढ़ाते हो, तो क्यों चढ़ाते हो वो? टीचर्स आपको क्यों बोलती हैं कि अपनी नोटबुक्स को कवर करके लाओ, अपनी बुक्स को कवर करके रखो, संभाल के रखो? वो इसीलिए होता है ताकि वो उन पे गंदगी ना लगे और वो फट ना जाए कहीं पे, क्योंकि अगर उन पे कवर होगा, जैसे कि ये आप ये मेरी बुक देखो, ये मेरी बुक है, शायद इसे फ़ोटो में पता ना चले, लेकिन यहाँ से देखिए मैंने इसके ऊपर क्या है, जो ये ट्रांसपेरेंट कवर है वो चढ़ाया हुआ है। ये देखो, you can see this is my transparent cover. तो इससे ट्रांसपेरेंट से क्या होगा, मुझे बुक के बाहर नज़र भी आएगा और मेरी बुक जो है वो कॉर्नर से यहाँ से फट जाती है ना बुक्स, तो यहाँ से क्या रहेंगी, सेफ भी रहेंगी। तो मैंने ये इसमें ट्रांसपेरेंट जो है वो कवर चढ़ा रखा है, ये देखो, ठीक है। तो ये क्या है, इस बुक का खोल है जिसे हम गिलाफ बोलते हैं। तो क्यों चढ़ाया था उन्होंने सारंगी वालों ने? टूटने फूटने तथा गंदगी से बचाने के लिए। तो उसने इसीलिए चढ़ाया था कि जो मेरी सारंगी है वो कहीं टूट ना जाए, कहीं कहीं गिरेगी तो इसे जब सीधा गिरेगी बिना किसी कवर के तो ये जल्दी टूट जाएगी, और जब हम इसे बार बार हाथ में उठाएंगे, इस जगह से उस जगह लेके जाएंगे, तो इसके ऊपर मिट्टी भी आएगी, गंदगी धूल भी आएगी। तो टूटने फूटने तथा गंदगी से बचाने के लिए उसने सारंगी पर क्या चढ़ाया था, खोल चढ़ा रखा था। ओके, तो अभी आपसे पूछ रहे हैं और किन किन चीज़ों पर खोल चढ़ाया जाता है। तो मैंने आपको खोल का मीनिंग बता दिया है कि खोल को हम कवर बोलते हैं, बाहरी गिलाफ बोलते हैं। जैसे कि कछुए का बाहरी गिलाफ होता है जो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, उसकी स्किन होती है जो। तो अभी ये पूछ रहे हैं कि हम और किन किन चीज़ों पर खोल चढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए ध्यान से, वैसे तो काफ़ी चीज़ें हैं, लेकिन जैसे आप सभी ने ये चीज़ तो पक्का देखी होगी अपने अपने घरों में जो रज़ाई होती है, ठीक है। तो रज़ाई जिसे हम क्विल्ट्स बोलते हैं, तो रज़ाई के ऊपर सभी के घर में गिलाफ होते हैं ना, जिसे हम कवर बोलते हैं, है ना।
मोस्टली पहले क्या होता था वाइट कलर के होते थे वो, जो हम सर्दियों में रज़ाइयाँ ओढ़ते हैं, ऊपर लेते हैं। तो अभी क्या हो गया, बहुत कलरफुल आ गए हैं, बहुत अच्छे अच्छे कार्टून्स वाले, फ्लावर्स वाले, बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ में आते हैं। तो जो हम अपनी रज़ाई को बचाने के लिए कि उसका जो अंदर वाला मटेरियल है वो गंदा ना हो जाए, क्योंकि हमें काफ़ी सारे दिन almost three to four months तक हमें रज़ाइयाँ जो हैं वो ओढ़नी पड़ती हैं ना तो उसे संभालना भी तो है। ऐसे हम रोज़ रोज़ तो रज़ाई को वॉश कर नहीं सकते। तो हम क्या करते हैं, उसके ऊपर एक कवर चढ़ा देते हैं और जब वो गंदा हो जाता है तो हम उस कवर को उतारते हैं, उसे वॉश करते हैं और दोबारा से उसके ऊपर चढ़ा देते हैं। तो इससे क्या होता है, जो उसके अंदर, कवर के अंदर जो हमारी रज़ाई है वो गंदा होने से बच जाती है, ओके। और सोफ़े, जैसे कि हमारे घरों में ड्राइंग रूम्स में क्या होते हैं, सोफ़ाज होते हैं, तो उसके ऊपर हम क्या करते हैं, कवर्स लगाते हैं ना, उसको कवर करने के लिए, उसको जैसे हम बैठते हैं उसके ऊपर, कोई कुछ खाते हैं वहाँ पे बैठ के, तो अगर उसके जो ओरिजिनल क्लोथ हैं उस पर लग जाएगा तो उसे हम रोज़ रोज़ तो सोफ़ा क्लोथिंग को चेंज नहीं कर सकते, तो हम उसके ऊपर क्या लगाते हैं, कवर लगाते हैं जहाँ जहाँ हम बैठते हैं उनकी सीटिंग्स पे। और जो उनके कुशन्स होते हैं, यानी कि जिसे हम पिलो बोलते हैं ना, जो सोफ़े के ऊपर छोटे छोटे पिलोज रखे होते हैं उन्हें हम कुशन्स बोलते हैं, तो कुशन्स के ऊपर भी हम कवर लगाते हैं। उसके बाद है गिटार। गिटार को भी, जितने भी म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं ना, उनको हम कवर में डाल के ही रखते हैं, जैसे कि हारमोनियम को भी कवर में डाल के रखते हैं, गिटार को भी, ढोलक को भी, तबला को भी। उसके बाद है किताबें। किताबों को भी हम कवर में रखते हैं ताकि किताब जो है हमारी अंदर से बिल्कुल साफ़ रहे। उसके बाद इस आप सभी ने देखा होगा तकिया, यानी कि जिसे हम बोलते हैं पिलो। हमारे बेड पे जो पिलोज़ होते हैं हम उसके ऊपर क्या लगाते हैं, जैसी हमारी बेडशीट होती है उसी के साथ वाले क्या होते हैं, हमारे पिलो कवर्स होते हैं। तो हम क्यों लगाते हैं पिलो कवर्स को, ताकि जब हम उन पे लेटते हैं, हम सोते हैं तो वो गंदे हो जाएंगे। तो ओरिजिनल वाले पिलो हम रोज़ रोज़ मार्केट से पिलो थोड़ी लेने जाएंगे कि हमारा पिलो अभी गंदा हो गया, अभी हमें नया पिलो लेना है। तो हम क्या करते हैं, जो चीज़ों को हमें डेली यूज़ करना होता है हम उस पर कवर्स लगा देते हैं ताकि जब वो गंदे हों तो हम उनके कवर्स को रिप्लेस कर सकें, वॉश कर सकें। उसके बाद है तबला। तो ये ऐसी कुछ चीज़ें हैं जिन पे हम खोल यानी कि जो कवर है वो चढ़ा सकते हैं। तो आज का आपका ये काम है page number fifty nine, this is your page number fifty nine. इस पे जो भी एक्सरसाइज थी ये आज हमने कवर कर लिया, इसको आपने अच्छे से लर्न करना है और लिखना भी है, ओके। लेकिन ये एग्ज़ाम में इतने बड़े नहीं आएंगे, लेकिन ये एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे हैं हम। तो अगर आप चाहो तो इसे बुक में भी लिख सकते हो पेंसिल के साथ, लेकिन बुक में जगह थोड़ी कम है तो वो बहुत ज़्यादा कंजस्टेड हो जाएगा। आपको बाद में जब आप थोड़े दिनों के बाद, थोड़े महीनों के बाद इसे पढ़ोगे तो आपको याद नहीं रहेगा कि ये मैंने क्या लिखा था। तो इससे बेटर है कि you can write on your notebooks. Okay class, write and learn your work. Thank you.